Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है लेट्स Crack UPSC CSE की चैनल के ऊपर। मेरा नाम Pratik Nayak है और हम लोग आज फिर से मिल रहे हैं mains answer writing के डिस्कशंस के लिए। हमने एक सीरीज, एक session शुरू किया है जहां मैं आपको प्रीवियस के क्वेश्चंस करवा रहा हूं मेंस के अंदर। अभी तक कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, किस हिसाब से उसको अप्रोच करना है, उन सब की कहानियों को हमने देखा था। आज उसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे with reference to the Buddhism and the Buddhist architecture, जहां से सवाल आया है सर। ठीक है, तो आप में से जो भी लोग ये platform के ऊपर नए नए जुड़े हैं उनको थोड़ा बहुत परिचय दे रहा हूँ। पिछले आठ साल से मैं history आर्ट एंड कल्चर पढ़ा रहा हूँ अनअकैडमी platform के ऊपर। पिछले तीन साढ़े तीन साल से in fact I been covering. In fact I take plus classes. अगर आपको जानकारी होगी अनअकैडमी के प्लस स्टूडेंट्स इस बार भी बहुत अच्छा रैंक लेके आए थे। If you want to take the plus subscription you can take this by using the code PNLIVE. In fact Unacademy में बहुत फंटास्टिक रैंक्स मिले हैं आपको। इस बार कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स भी अवेलेबल करवाई जा रही है and we have got some offer जिसके थ्रू आप इसका लाभ ले सकते हो। You can use the code PNLIVE. अभी इनफैक्ट है ना ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट यहाँ पे अवेलेबल है। You can use this code PNLIVE and get the maximum out of it. In fact आप देखिए कि एक साल, दो साल, तीन साल का कोई भी Subscription लीजिए, you can use this code PNLIVE, बहुत लाभ होगा। आपको नोट्स मिल रही है। नोट्स के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पिछले क्लास के अंदर बताया था एक session के अंदर कि कितनी कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स अनअकैडमी की तरफ से पब्लिश की गई है। आप ये नोट्स का भी सहारा ले सकते हो। और इनफैक्ट है ना, ये नोट्स अभी खाली और खाली इकतीस अगस्त के बाद खाली आइकॉनिक Subscription पे मिलेगी। आइकॉनिक Subscription हमारा एक ऐसा Subscription है जहां पे आपको पेड, हम लोग कह सकते हैं कि एक मेंटरशिप दी जाती है और प्लस के ऊपर क्लासेस के साथ साथ बाकी सारी चीज़ें तो कवर होगी ही सर। ठीक है, तो आप कोई भी Subscription लीजिए, आइकॉनिक लीजिए, प्लस लीजिए, it's up to you. पर thirty first August twenty twenty two is the last date. उसके बाद खाली और खाली ये जो नोट्स है आपको फिजिकल नोट्स जो है वो आइकॉनिक पे ही मिलेगी सर। ठीक है, तो आप, आपको अश्योरेंस दिया जाता है अनअकैडमी की तरफ से, अगर आप दो साल या उससे पहले उससे ज़्यादा का Subscription ले रहे हो तो अगर आप सिविल सर्विस नहीं क्लियर कर पाओगे तो आपको एक साल का एक्सटेंशन भी हमारी तरफ से दिया जाएगा। तो आप ज्वाइन करिए इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग platform पे। हमारे बहुत सारे फेलो एजुकेटर्स पढ़ाते हैं, आप उनके क्लासेस भी अटेंड कर पाओगे। मैं history पढ़ाता हूँ और भी टीचर्स है जो ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ाएंगे। खैर, हमने पिछले क्लास के अंदर history और कल्चर की पीवाईक्यू शुरू की थी। We had started off with the PYQs of history, art and culture. आज उसी को ही कंटिन्यू करने वाले हैं। और हमने पिछले क्लास के अंदर जो सिलेबस देखा था उसमें आपको बताने की कोशिश की थी कि इसमें से क्या-क्या सवाल आते हैं। तो इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर, जिसके अंदर अगर आप देखोगे तो आर्ट फॉर्म्स, लिटरेचर और आर्किटेक्चर से बेसिकली सवाल आए हुए हैं। पिछले दो तीन क्लासेस के अंदर मैंने आपको कल्चर सेंट्रिक देखा था। जैसे हमने पिछले क्लास के अंदर अगर आपको याद होगा तो एक क्वेश्चन देखा था प्रीवियस के अंदर कि एंशिएंट इंडियन कल्चर जो है सर, है ना, या एंशिएंट इंडियन सिविलाइजेशन का जो भी पूरा का पूरा कल्चर था सर, ठीक है, वो आज की तारीख के अंदर भी हमको मिल रहा है। अगर आपको याद होगा तो मैंने एक पूरी की पूरी लिंकेजेस की थी पास्ट और प्रेजेंट के साथ, है ना। अगर आपको याद होगा तो उसमें और हमने एक पीवाईक्यू का क्वेश्चन भी देखा था कि कैसे भूतकाल आज के प्रासंगिक समय में वर्तमान काल के साथ कैसे जुड़ा हुआ है सर, ठीक है। We have covered up that part और इस बेसिस के रूप में हमने डिस्कस किया था। इनफैक्ट हम Indus valley civilization stone age के क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस कर रहे थे, वहाँ से आगे चल रहे थे। आर्किटेक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू में एक सवाल आया है और वो है बुद्धिज्म के रिलेटेड क्वेश्चन सर, ठीक है। तो आज का हमारा जो session रहेगा वहाँ पे बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर, बुद्धिज्म के रिलेटेड इर्द गिर्द जो प्रश्न है उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे सर, ठीक है। सवाल यहाँ से है, बेसिकली बुद्धिज्म की फिलोसफी के ऊपर से सवाल पूछे गए हैं। एक तो अगर आपको जानकारी होगी तो बुद्धिज्म के अंदर बेसिकली आर्किटेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर के ऊपर से सवाल बहुत बार आ चुके हैं सर, ठीक है। आ, उसमें आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं the Buddhist architecture के अंतर्गत we will see that the Gandhara architecture, जिसके ऊपर से यूपीएससी ने सवाल पूछा हुआ है सर, ठीक है। इनफैक्ट भविष्य के अंदर आपको इसी के ट्रेंड के ऊपर से पूछा जा सकता है कि मथुरा और अमरावती स्कूल की खासियत क्या हुआ करती थी। They can ask you the difference between the Amravati and the Mathura school as well. इसके साथ साथ आप देखोगे तो आपको एक सवाल आया है स्तूप आर्किटेक्चर के ऊपर। सो, हम लोग इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे कि ये स्तूप आर्किटेक्चर क्या है, किस तरह से आपको इसके अंदर से अंडरस्टैंडिंग आती है सर, ठीक है ना। तो सवाल ये था, यूपीएससी के द्वारा पूछा गया था that the early Buddha stupa art, while depicting the folk motifs and narratives, successfully expounds the Buddhist ideals. Okay, है ना। आपको पूछा गया है कि जो बुद्धिज्म के रिलेटेड स्तूप आर्ट है, जो स्तूप आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट हुआ था early Buddha stupa art sir, ठीक है, वो बेसिकली बुद्धिज्म के तीन चीजों को दर्शाता है। एक तो फोक मोटिव को दर्शाता है, नैरेटिव्स को दर्शाता है और साथों के साथों बुद्धिस्ट आइडियल्स को सर, ठीक है। तो अगर आपको पिछला पार्ट याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन जैसे ही आता है आपको एनालिसिस करना है और एनालिसिस करके आपको बताना है कि इसकी डिमांड क्या है सर, ठीक है। What is the demand of the question, आपको इसके अंदर इलूसिडेट करना था। By the way you are suppose to elucidate this, है ना। इलूसिडेट का मतलब है कि आपको एक्सप्लेन करना है, इसको खींचना है और बेसिकली आपको एग्जाम्पल्स के साथ हाईलाइट करना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पे बुद्धिज्म के आइडियल्स हमको स्तूप आर्ट के अंदर मिलते हैं सर, ठीक है। तो demand of the question is that कि सबसे पहले स्तूप आर्ट के ऊपर पूछा है, मतलब मूलतः से स्तूप और उसकी फिलोसफी आपको पता होनी चाहिए। You should know the philosophy of the stupa, क्योंकि जब तक आपको फिलोसफी ऑफ स्तूप नहीं पता होगी आपको स्तूप आर्ट के बारे में नहीं पता होगा सर, ठीक है। उसके बाद आपको आर्ट फॉर्म्स का प्रकार पता होना चाहिए कि स्तूप के ऊपर कौन से कौन से प्रकार के आर्ट फॉर्म आए हैं सर, ठीक है। इसके अंदर दो चीजें आपको पूछी गई है सर, ठीक है, गेटिंग अ पॉइंट, कि इसके अंदर किस तरह से फोक मोटिव्स को इंक्लूड किया गया है, मतलब बेसिकली लोक कला के चित्रों को, बहुत सारे नैरेटिव्स को, ठीक है ना, गेटिंग अ पॉइंट, ओके। और तीसरी डिमांड अगर आप समझने की कोशिश करोगे इसी के अंदर है the Buddhist ideals, कैसे स्तूप आर्किटेक्चर जो है ये बुद्धा के आइडियल्स और बुद्धिज्म की जो टीचिंग्स है उसको कवर करता है सर, ठीक है। सो, तीन चीजें आपको आइडेंटिफाई करके बतानी है कि how the Buddha stupa art और the Buddhist stupa art is actually in fact है ना रिफ्लेक्टेड इन दिस फॉर्म, है ना, समझे कि नहीं समझे। अब कोई भी प्रकार का आंसर लिखना हो, हमने आपको पिछले क्लास के अंदर भी बताया था कि when you are suppose to write the answers you can divide the answer into three parts. आप कोई भी सवाल होता है उसको तीन पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकते हैं, सही कि गलत सर, ठीक है। ये तीन पार्ट के तहत अगर आप समझने की कोशिश करिए, आपने डिवाइड कर दिया सबसे पहले इंट्रोडक्शन के अंदर सर, ठीक है। So you started writing with the introduction sir, ठीक है। इंट्रोडक्शन के बाद सेकंड पार्ट आपको भी पता है सर, है ना, वो आता है आपका बॉडी का part. So you will find कि after introduction you will write the body part, right. और बॉडी के बाद अगर आप तीसरा पार्ट देखोगे तो आपका कंक्लूजन का पार्ट आएगा सर, ठीक है। So your flow of the answer should be like this. आपका कोई भी आंसर होता है उसका फ्लो जो है आपको इस हिसाब से ही मैनेज करना है। You are suppose to manage the flow of the questions accordingly sir, ठीक है ना। तो आपका जो भी सवाल होगा आपके इसी के ही इर्द गिर्द आपको आना चाहिए सर, ठीक है। You are not suppose to like no do any kind of novelty, मतलब कोई करने की इतनी आवश्यकता होती नहीं है। बहुत सारे लर्नर्स को मैंने देखा है कि वो uh, कुछ प्रकार की नॉवेल्टी फॉलो करने की कोशिश करते हैं, but I personally feel that कि एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट रखिए सो that structure आपके आंसर का बिगड़ेगा नहीं सर, ठीक है ना, समझे। अब तो ये पार्ट हो गया सर, है ना। अब आप देखिए कि इसमें आंसर राइटिंग करना है तो कैसे करेंगे, तो नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चले जाते हैं। ये ब्लैक है सर, इसमें लिखने की थोड़ी मजा आती है, इसके लिए मैं कभी-कभी इसका उपयोग कर देता हूँ सर, ठीक है। अब ये ब्लैक बोर्ड के ऊपर आपको आइडेंटिफाई करके बताना है कि स्तूप आर्ट मतलब कैसे आपको यहाँ से दिखेगा सर, ठीक है। इलूसीडेट, हाँ नीचे इलूसीडेट है सर, है ना। अब आप देखिए कि इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे, what you will write in the introduction sir, ठीक है। तो मैं अगर इंट्रोडक्शन में हूँगा तो मुझे यहाँ पे इसकी हिंट मिल गई है अर्ली बुद्धा स्तूप स्तूप आर्ट सर, ठीक है। देखिए शब्द लिखा गया अर्ली बुद्धिस्ट, आप देखिए कि शब्द को देखने की कोशिश करिए सर, ठीक है ना। So already there is a word that is already written that is known as the early Buddhist sir, ठीक है। तो मैं भी इसको ही आइडेंटिफाई करने की कोशिश करूंगा कि भाई मेरे हिसाब से ये जो अर्ली buddhist art है वो कहां से कहां डेवलप हो रहा है, किस बेसिस के रूप में निकल के आ रहा है सर, ठीक है, getting point, okay. So what I will write that the early Buddhist art in the form of the stupa started with the death of Buddha stupa sir, ठीक है ना, कि इसका ओरिजिन कब हुआ सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो मैं इसके ओरिजिन को आइडेंटिफाई करूंगा और मैं बताऊंगा कि immediately after the death of Buddha, in fact Buddhist art के रूप में there is a book called as Mahaparinirvana Sutra sir, ठीक है ना। अब आप मुझे पूछोगे कि सर ये लिखने की आवश्यकता है, तो अगर आप इंट्रोडक्शन में इस प्रकार की कहानी लिख सकते हो तो ज्यादा फर्क पड़ेगा सर, ठीक है, क्योंकि ये किताब है Mahaparinirvana Sutra, the name of the book is Mahaparinirvana Sutra. Inside this book there is a discussion of the origin of stupa. तो उसमें कहानी ये मिलती है कि एक दफे की बात है, बुद्ध अपने जीवन के लास्ट फेज में थे and Buddha was discussing with Anand. आपको पता होगा कि आनंद उनके शिष्य हुआ करते थे, Anand was the disciple of Buddha, right. तो बुद्ध और आनंद के बीच में संवाद हो रहा है, बुद्ध बीमार हो चुके थे। आनंद ने बुद्ध से पूछा कि महाराज हम आपको कैसे याद करेंगे, how will be able to recall you, आप अपने जीवन के आखिर के पीरियड में हो। तो उसमें बुद्ध ने कहा था कि एक काम करो, आप मेरे लिए थुप बना दीजिएगा सर, ठीक है। तो थुप is a Pali word sir, है ना, समझ में आया कि नहीं है? ये पाली वर्ड है जहां से स्तूप की डेवलपमेंट होनी शुरू हो गई। तो आपको पता होना चाहिए कि जो स्तूप आर्ट है ये पाली शब्द आया है, थुप नाम का एक शब्द है, थुप को संस्कृत में स्तूप कहा गया है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हम ये ओरिजिन में लिख देंगे कि द अर्ली बुद्धा और the early Buddhist stupa architecture developed immediately after the death of Buddha, where Buddha advocated Ananda, where Buddha advocated Ananda to construct the stupa और to construct the thupa at the important highway places sir, ठीक है। बुद्ध चाहते थे कि यहाँ स्तूप बने, ऐसी लोकेशन के ऊपर स्तूप बने, सुनिए मेरी बात सर, ठीक है, जहां रास्ते एक दूसरे के ऊपर कनेक्ट कर रहे हो, इंपॉर्टेंट चार रास्ते, हम लोग चौरस्ता कहते हैं ना कभी कभी सर, ठीक है, we call it in the form of चौरस्ता या चौक या चार रास्ता, जंक्शंस, जहां पे एक रास्ता कट रहा है, एक रास्ता यहां से आ रहा है, एक रास्ता यहां से आ रहा है। तो ऐसी सिग्निफिकेंट लोकेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझिए तो बुद्ध ने ये बताने की कोशिश की सर, ठीक है। तो we can identify that Buddha suggested the stupa to be made at the important locations of the highways and the main junctions so that people could actually follow the teachings of Buddha, sir, है ना। आप देखिए कि आपको पूछा क्या गया है, it successfully expounds the Buddhist ideals. आपको पूछा ही गया है कि स्तूप आर्ट का प्रकार जो है ये बुद्धिज्म के टीचिंग्स को, बुद्धा के सिद्धांतों को दर्शाता है। तो स्तूप बेसिकली जहां बनते थे वो स्तूप बनाने की प्रक्रिया भी बेसिकली हमको बुद्धा के टीचिंग्स के साथ जोड़ी गई है। Getting my point, okay. So what you can do is कि you can highlight कि the stupas were made at the junctions, ये हाईवे के जंक्शंस के ऊपर बनते थे। ये बेसिकली बुद्धा के टीचिंग्स को आइडियलाइज करते हैं क्योंकि बुद्धा चाहते थे कि उनके टीचिंग्स को स्प्रेड हो, उनके टीचिंग्स की रेलेवेंस आगे के पीरियड के अंदर रहे और लोगों के जो दुख है वो दुख बेसिकली दूर हो जाए सर, है ना, क्योंकि बुद्ध को एक फॉलो करेंगे लोग तो उनकी रेलेवेंस भी रहेगी, उनकी आइडियोलॉजी भी पॉपुलर होगी सर, ठीक है। तो एक तो ये पार्ट आपका स्तूप आर्किटेक्चर के अंदर आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से डेवलप होके आया है, जो ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट हम लोग कह सकते हैं कि एक एग्जाम्पल था सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया आपका सर, है ना, ये इंट्रोडक्शन वाला। मैं क्या करूंगा कि मैं यहाँ पे स्तूप आर्किटेक्चर की एक इमेज भी ड्रॉ कर दूंगा सर, ठीक है। So I will try to also reflect this via this stupa art sir, ठीक है, मतलब मैं एक स्तूप की इमेज भी ड्रॉ कर दूंगा। अगर आपके पास स्पेस है, नॉर्मली ठीक ठाक स्पेस आपको मिल जाएगी दो पेज के आसपास की सर, ठीक है, तो you can actually draw stupa, आप स्तूप ड्रॉ कर सकते हो और स्तूप ड्रॉ करने के बाद इवेंचुअली एक्सप्लेन कर सकते हो कि आप कहना क्या चाहते हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो what I will do is कि मैं यहाँ पे एक स्तूप बनाता स्तूप की एक बाउंड्री वॉल बनाता और इस तरह से उसको मैं डिवाइड कर देता और फिर मैं एक्सप्लेन करता कि ये क्या है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। अब देखिए डिमांड ऑफ द क्वेश्चन क्या है, बॉडी के अंदर आप चले जाते हैं, when you go to the body part of the question, what is the demand of the question, you will see कि अर्ली बुद्धा स्तूप आर्ट बुद्धा के समकालीन या बुद्धा के बाद के जस्ट इमीडिएटली बनने वाला जो स्तूप आर्ट है वो ये है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, वो बुद्धा के आइडियल्स को दर्शाता है सर, ठीक है। तो हम कहते हैं कि yes it signifies the ideals, क्योंकि stupa describes the death, stupa describes the Mahaparinirvana sir, है ना। ये महापरिनिर्वाण का मतलब यह है कि स्तूप उन्हीं का ही बनेगा जिनको निर्वाण प्राप्ति मिली है, ये मोक्ष प्राप्ति मिलती है। मोक्ष का मतलब है कि आप जीवन के अंदर सुख और दुख की जो चक्र है उससे आप फ्री हो जाते हैं, यू गेट लिबरेटेड सर, ठीक है। तो स्तूप बनते ही थे बेसिकली मोक्ष प्राप्ति के पर्सपेक्टिव से। तो क्या बुद्धिज्म के आइडियल्स को दर्शाता है? हाँ, हम कहते हैं कि स्तूप का कंस्ट्रक्शन ही महापरिनिर्वाण है, ये बुद्धिस्ट आइडियल्स को दर्शाता है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, दूसरी over a period of time ये स्तूप के अंदर जो भी अलग अलग प्रकार की आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट हो, आप इसको हाईलाइट कर सकते हो। जैसे आप देखोगे इसको छतरी कहते हैं, दिस इज कॉल्ड छतरी। तो हम लोग लिखते हैं कि स्तूप के ऊपर का जो पार्ट है सर, है ना, डिजाइन मोटिव के अंदर जो छतरी है ये त्रिछत्र को दर्शाता है, ये तीन टीचिंग्स को दर्शाता है। इसके थ्री टीचिंग्स ऑफ बुद्धिज्म या थ्री जेम्स ऑफ बुद्धिज्म के रूप में पहचानते हैं। अगर आपको जानकारी होगी तो एक को कहते हैं बुद्ध, दूसरे को धम्म कहते हैं धम्म, और दूसरे को संघ कहते हैं सर, ठीक है। क्योंकि बुद्ध ने तीन बेसिस के रूप में कहा था कि आपको मोक्ष प्राप्ति मिलती है। Everyone can become Buddha, for becoming Buddha you need to follow Dhamma and also be a part of the Sangha. Buddham शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि। कोई भी स्तूप होगा उसके ऊपर आपको ये तीन छतरियां दिखेगी। आप लिख सकते हो द थ्री छतरीज ऑफ बुद्धा और the three chhatris which were developed as a part of the stupa art reflected the in fact है ना the teachings of Buddha in the form of the architecture sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, तो आप ये भी इनके अंदर से कोट कर सकते हो। You can also quote the teachings in the way where जहां आप स्तूप आर्ट की जो बेसिस है उसको आप आइडेंटिफाई करेंगे सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, इसी बेसिस के रूप में वी विल फाइंड कि uh, इसमें बुद्ध के रेलिक्स, बुद्ध की अस्थियां रखी जाती थी सर, ठीक है। और ये जो रेलिक्स रखने की जो प्रक्रिया है, ये रेलिक्स रखने की प्रक्रिया बेसिकली यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अंडा या हर्मिका के अंदर सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, तो हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि रेलिक्स का स्टोरेज होता था और उससे भी बुद्ध की जो टीचिंग्स है उसकी रिलेवेंसी आपको देखने को मिलती रहेगी सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, तो बुद्धा, धम्मा और संघा की कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलती है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, इनफैक्ट आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक एंटेना दिखता है सर, ठीक है। सो यू विल फाइंड कि ये त्रिछत्र के अंदर जो एंटेना है, एक प्रकार का हमको ये टावर देखने को मिलेगा सर, ठीक है। ये बेसिकली एसोसिएशन है फ्रॉम आलोक टू परलोक सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। ओके, सो हम ये कह सकते हैं कि the tower on the stupa, the top part of the stupa actually reflects the the basis through which we will see कि बुद्धिज्म की जो टीचिंग्स है, बुद्धा के जो आइडियल्स है, उसको भी ये दर्शाने की कोशिश करेंगे सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो होता क्या है कि स्तूप के अलग अलग बेसिस के रूप में आपको चीजें दिखेगी। आप पहले आप आइडिया लग सकते हो, आप लिख सकते हो कि स्तूप के आजू बाजू के अंदर लोग परिक्रमा करते थे और इसमें गेटवेज बनाए गए हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो in many of the stupas we can say the gateways were created. ये जितने भी गेटवेज क्रिएट किए जाते हैं ये बेसिकली तोरण का एक प्रकार था सर, ठीक है। और ये तोरण के प्रकार के रूप में हमको ये जानकारी मिलेगी कि बुद्धिज्म में ये चारों तरफ में आपको मिल जाता है। वी विल फाइंड कि the torans were created in all the four directions. ये तोरण चारों के चारों डायरेक्शन में इसी के लिए बनाए गए थे क्योंकि बुद्धिज्म चाहता था कि ये चारों तरफ से ओपन रहे, it should be followed by all the people sir, ठीक है। तो ये जो एंट्री गेट्स है सर, है ना, ये एंट्री गेट्स है, ये चारों की चारों दिशाओं के अंदर आपको देखने को मिलेंगे सर, ठीक है ना। इसके पीछे का भी कारण आपको यही देखने को मिलेगा, वी विल फाइंड कि जिसके थ्रू ये लोग बताने की कोशिश कर रहे थे कि we are open for all sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो ये तो बुद्धिस्ट आइडियल्स की कहानी हो गई, this are all the Buddhist ideals जिसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, जो स्तूप आर्ट का प्रकार था। अब इसमें आप और क्या क्या चीजें ऐड करेंगे सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो आप लिखने की कोशिश करोगे the stupa was a combination of the folk motifs as well sir, ठीक है। तो over a period of time the stupa that were constructed sir, ठीक है ना, इसमें बहुत सारे फोक मोटिव्स को इंक्लूड किया गया। इसी के अंदर हमको ये पता चलता है कि नैरेटिव आर्ट को भी इंक्लूड किया जाता है for the decoration purpose as well sir, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो हम लोग लिखेंगे कि initially the stupas were plain in nature sir, ठीक है। इनिशियली जो स्तूप बनते हैं वो आठ जगह के ऊपर स्तूप बनेंगे। अगर आपको लोकेशन याद रहती है तो you can actually highlight the place where the stupas were built sir, ठीक है। से फॉर एग्जाम्पल आप पीपरहाव करके एक जगह देखने को मिलेगी सर, ठीक है। तो पीपरहाव करके जो लोकेशन है वहां पे आप इसको कोट कर सकते हो, या लोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ही अगर आप समझने की कोशिश करिए तो you will also find a place called as Ramagrab. ये सब वो लोकेशन है जहां पे इनफैक्ट है ना स्तूप बनते थे। कुशीनगर हो गया है सर, ठीक है, क्योंकि जहां पे बुद्ध का मृत्यु होता है। तो इन सब के अंदर बहुत ही प्लेन स्तूप था। प्लेन स्तूप का मतलब यह है कि वहां उतनी कोई डेकोरेशन आपको देखने को नहीं मिलती है सर, ठीक है, getting point, okay. But over a period of time ये स्तूप के अंदर डेकोरेशन बनने की शुरुआत हुई। ये डेकोरेशन के अंदर हम लोग को पता चलेगा कि फोक मोटिव को इंक्लूड किया जाएगा। जैसे नैरेटिव आर्ट आपको देखने को मिलता है सांची के स्तूप के अंदर, आपको भरहुत के स्तूप के अंदर सर, ठीक है, Bharhut is also in MP only sir, ठीक है। आपको एक सांची के स्तूप के अंदर मिलेगा डेकोरेशन आर्ट, दूसरा आपको भरहुत के स्तूप के अंदर मिलेगा सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। भरहुत के स्तूप के अंदर सर, ठीक है, इनके यहाँ पे जो डेकोरेशन होता है उसके अंदर हमको पता चलता है कि जातक स्टोरीज को बहुत हाईलाइट किया गया है सर, ठीक है। So in many of the stupa art we will find कि the decoration will be there in the form of the Jataka stories. ये जातक स्टोरीज के अंदर आपको बुद्धा की मदर को आने वाला सपना सर, ठीक है, getting point, okay. So we will find कि Buddha's mother dream बुद्धा की जो मदर है उनको एक सपना आता है सर, ठीक है, क्वीन मादेवी को सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो माया देवी को एक सपना आता है, ये बेसिकली एलिफेंट का एक सपना है, अगर आपको पता होगा कि वाइट एलिफेंट उनको सपने में आया था और उसके बाद बुद्ध को आ, वो बुद्ध का जन्म हुआ था सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो आप लिख सकते हो कि this is depicted in the Sanchi stupa. Sanchi के स्तूप के अंदर हमको यहाँ एविडेंसेस मिल रहा है कि बुद्ध की मदर को सपना आया था, वो दर्शाने की कोशिश की गई है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। दूसरी कहानी हमको ये भी देखने को मिलेगी कि बहुत सारे स्तूप के अंदर से हमको बुद्ध के सिंबल्स देखने को मिलते हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, क्योंकि बुद्ध की खुद की मूर्तियां तो नहीं मिलती है, पर हमको ये सिंबल्स देखने को मिलेंगे। ये सिंबल्स के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करोगे आपको लायन की इमेजेस देखने को मिलती है सर, ठीक है, आपको चक्र मिलता है सर, है ना, धम्म चक्र। You might be aware about the Dhamma Chakra. ये धम्म चक्र क्यों मिला है सर, है ना, ये धम्म चक्र मिलता है क्योंकि ये बुद्धा के टीचिंग्स को दर्शाता है सर, ठीक है। तो you might be aware about the Ashtangika path जिसको अशोक ने एक्सपांड कर दिया था as a part of the stupa architecture sir, ठीक है। तो आज हम लोग जिसे अशोक चक्र के रूप में हमारे एम्बलम में देखते हैं वो ओरिजिनली स्तूप के या बेसिकली बुद्धा के टीचिंग्स का पार्ट था sir, which was reflected as a part of the architecture sir, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो आप इसमें ये किसकी कहानी लिख सकते हो, सांची भरहुत के स्तूप के अंदर जातक कथाओं का। तो ये सब basically Jataka stories are an example of narrative art sir, ठीक है। हम लिखेंगे कि ये जितनी भी जातक कथाएं हैं ये मूलतः से नैरेटिव आर्ट का ही एक प्रकार है सर, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट। अब इसमें फोक मोटिव भी आपको बहुत सारे दिखेंगे सर, है ना। फोक मोटिव का मतलब यह है कि इसके अंदर हम लोग को ये पता चलता है कि जो कॉमन मैन की स्टोरीज है वो भी दर्शाई गई है, वो हमको कैसे मिली है सर, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। अब जैसे भरहुत की बात करेंगे सर, है ना, वहां पे आपको यक्षिणी की मूर्तियां देखने को मिलेगी सर, ठीक है। और ये यक्षिणी बेसिकली अगर आप देखोगे तो वॉल के ऊपर, स्तूप के एंट्रीज के ऊपर आपको देखने को मिल जाती है सर, ठीक है। या सांची का अंदर अगर आपको तोरण देखने को मिलेगा सर, ठीक है, ये तोरण के अंदर आपको बेसिकली यक्षिणी की मूर्तियां दिखेगी, जो गेटवेज है वो गेटवेज के अंदर हम लोग को एक एविडेंस मिलती है शलभजी का सर, ठीक है। शलभजी का was actually we can say the women depicted in a very feminine and we can say very beautiful way, in aesthetic way, जो स्तूप आर्ट के अंदर हमको मिल जाती है सर, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई इनके स्तूप के अंदर फोक मोटिव भी थे। फोक मोटिव में शलभजी का, यक्षिणी की इमेजेस, भरहुत के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको मुंडेन, मुंडेन मतलब डे टू डे ह्यूमंस की भी इमेजेस मिल जाती है सर, ठीक है। तो नॉर्मल एक मनुष्य के रूप में हम लोग क्या कर रहे हैं सर, ठीक है, वो भी हमको एविडेंसेस मिल रहे हैं कि एक एक व्यक्ति के रूप में उस टाइम पे समाज क्या कर रहा था, उसके भी स्तूप आर्किटेक्चर के प्रीमाइसेस के अंदर आपको एविडेंसेस मिलते हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हमको बहुत सारे एविडेंसेस दिखेंगे जहां फ्लोरल मोटिव के थ्रू, जातक स्टोरीज के थ्रू, बुद्धा के बोधिसत्वस की कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी सर, ठीक है। यक्ष यक्षिणी की स्टोरीज हमको यहाँ से देखने को मिल जाती है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। और इस बेसिस के रूप में हम लोग ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि स्तूप इनिशियली बुद्धिज्म में एक सिंबल के रूप में बनाए गए थे, क्योंकि बुद्धा को कभी भी मूर्ति पूजा के रूप में चीजें नहीं देखी गई थी। So initially the stupas were constructed in the form of symbolic art form only sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। क्योंकि बुद्धा की कोई भी इमेजेस सीधे सीधे नहीं मिलती है सर, ठीक है। जो सिद्धार्थ गौतम थे, लॉर्ड बुद्धा जिसे हम लोग पहचानते हैं, इनकी कोई इमेजेस नहीं थी। अब इनकी कोई इमेजेस नहीं थी तो हुआ क्या सर, ठीक है, getting point, okay, we will find कि इनको सिंबॉलिक वर्शिप के रूप में ही याद रखा जाता है। ये सिंबल्स में उनके जीवन के साथ बनी हुई जो घटनाएं हैं, जैसे उनका बर्थ हो गया है, जैसे उनका रिनंसिएशन हो गया है सर, ठीक है ना। वी विल फाइंड कि उनका जन्म हुआ था, उन्होंने संसार छोड़ा था, आ, उन्होंने निर्वाण प्राप्ति की थी सर, है ना, जब उनको गया के अंदर निर्वाण प्राप्ति हुई सर, ठीक है, उन्होंने अपना धम्म चक्र बेसिकली या धम्म का संदेश दिया सर, ठीक है। So he gave the message of Dhamma Chakra Pravartana sir, ठीक है। तो वी विल फाइंड कि ये दिखेगा और अल्टीमेटली उनका मृत्यु दिखेगा सर, है ना, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। ये जितनी भी घटनाएं हैं they were actually depicted in the form of symbols, और इनका जो भी डिपिक्शन था ये बुद्धिस्ट नैरेटिव्स और फोक मोटिव के रूप में था सर, ठीक है, गेटिंग ऑन पॉइंट, ओके। तो इसमें से आपको कुछ कुछ सिंबल्स को याद रखना पड़ेगा और आंसर के अंदर इंक्लूड करना पड़ेगा। जैसे आप देखोगे उनके बर्थ के साथ क्या घटना है, रिनंसिएशन अगर आप देखोगे तो घोड़े के ऊपर है, तो बहुत सारे स्तूप के ऊपर आपको घोड़े के एविडेंसेस देखने को मिलेंगे। बर्थ बेसिकली लोटस के साथ है सर, ठीक है। तो बुद्धा की बेसिकली जो नैरेटिव्स है वो लोटस सेंट्रिक आपको बहुत दिखेंगे। तो जब आप स्तूप आर्किटेक्चर को समझेंगे, when you will try to understand the stupa art, you will realise कि इसमें लोटस की इमेजेस आपको बहुत डोमिनेटिंग होती हुई दिख जाएगी सर, ठीक है। उसी तौर के ऊपर निर्वाण आपको झाड़ के नीचे हुआ था, आपको पता होगा कि बुद्धा को गया के अंदर झाड़ के नीचे बैठ के सर, ठीक है, उनको मोक्ष प्राप्ति हुई थी, निर्वाण प्राप्ति हुई थी। He realise enlightenment of life, है ना, जीवन के अंदर उनको एनलाइटनमेंट अचीव होता है। तो ये जो एनलाइटनमेंट था ये भी इसी के अंदर से आया था सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो आप इनको भी इंक्लूड कर सकते हो, you can include this part as well sir, है ना। And this is how you can say that the stupa art actually collaborates multiple thing, अलग अलग चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। फोक मोटिव की कहानियां हैं, लोकल स्टोरीज है। हम लोग ये लिख सकते हैं कि it was a fusion sir, है ना। ये फ्यूजन क्यों था सर, ठीक है, ये फ्यूजन का कारण है क्योंकि स्तूप की ज्योग्राफी बहुत मैटर कर रही थी। जो लोकेशन में स्तूप बने हैं सर, है ना, वो लोकेशन आधारित आपको स्तूप आर्किटेक्चर का रेलेवेंस मिलेगा सर, है ना। मैं लोकेशन सेंट्रिक क्यों बता रहा हूं उसके पीछे का कारण समझिए सर, ठीक है। The reason why we understand from the location centric uh, the, the stupa and the uh, all these things, okay, उसके पीछे का एक बेस ये है कि uh, जहाँ पे स्थानिक वस्तु या स्थानिक चीज़ों की पॉपुलैरिटी थी, आइडियाज़ पॉपुलर थे, वो सब स्तूप में आए। इसमें कारीगरों की भी एक बहुत बड़ी एक फैक्टर आपको देखने को मिलेगा सर, ठीक है। तो इसमें जो वर्कर्स थे, जो आर्टिजन्स थे, वी विल फाइंड कि जो राजाओं ने पैट्रोनेज दिया है सर, ठीक है, गेटिंग अ पॉइंट, ओके, उनके समय के अंदर भी आ, उनकी बिलीफ सिस्टम भी स्तूप आर्किटेक्चर के अंदर आती। इनफैक्ट आपको जान के हैरानी होगी, अशोक ने जो सांची का स्तूप बनाया है ना, अशोक ने जो सांची का स्तूप बनाया है, ये सांची के स्तूप के अंदर अशोक अपनी पॉलिटिकल मैसेज भी कन्वे करवा रहा था। Ashoka was also conveying the political message in the Sanchi stupa as well sir, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हमको स्तूप आर्किटेक्चर के अंदर से मिलती है। We find multiple things from the stupa art. आपको ये आइडिया रहना चाहिए कि स्तूप आर्किटेक्चर कैसे डेवलप हुआ, किस तरह से निकल के आया है, इसके यहाँ किस किस प्रकार के नैरेटिव्स आपको मिलेंगे, और उसके बाद आप कंक्लूजन में डालेंगे कि इनिशियल पीरियड में स्तूप आर्ट ऐसे डेवलप हुआ, उसके बाद over a period of time sir, ठीक है, जब आपको कंक्लूजन में डालना हो उसको सर, ठीक है ना, क्योंकि इसमें लिखने के लिए तो ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, बट फिर हमको एक हद के बाहर जाना भी नहीं है सर, ठीक है। We are not suppose to go beyond a certain word limit. In fact word limit आप क्रॉस करोगे तो आजकल यूपीएससी नेगेटिव मार्किंग देता है। You might have seen that कि if you cross the word limit UPSC might give you negative marking as well sir, ठीक है। तो आपको होपफुली फर्स्ट पार्ट क्लियर हो गया, इंट्रोडक्शन, बॉडी में आपने बुद्धिस्ट आइडियल्स, फोक मोटिव और नैरेटिव्स को दिखाया, जातक कथाओं को आपने हाईलाइट कर दिया। इसमें रूरू जातक, कपी जातक, अगर आपको एग्जाम्पल लिखना है तो आप लिख सकते हो कि रूरू जातक, कपी जातक सर, ठीक है। This are all the example of the Jataka stories जो डिपिक्ट की गई थी बुद्धा के जीवन के अंदर से सर, ठीक है। This were all the stories that were related to life of Buddha, they were depicted on the stupa art, and इसका भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हम लोग देख सकते हैं सर। खैर, तो इतना पार्ट आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि अब इसके अंदर अब कंक्लूजन में क्या डालेंगे सर, है ना। अब सवाल ये आता है कि what will put in the conclusion aspect, okay. अब देखिए कि कंक्लूजन की जब हम लोग बात करेंगे, when will try to understand the conclusion part sir, है ना, तो हम लोग लिखते हैं कि अर्ली बुद्धा स्तूप आर्ट जो था वो लिमिटेड था सर, ठीक है। Early early Buddhist stupa, early Buddhist stupa basically Ashoka के पीरियड तक आप लिखोगे सर, है ना, मोस्ट प्रॉब्ली सर, ठीक है। सो ओरिजिन जब हुआ बुद्धा के मृत्यु के बाद सर, ठीक है, getting a point, okay, till Ashokan period, मतलब आप पकड़ने की कोशिश करोगे तो यू विल राइट कि ओरिजिन इसका होता है से फॉर एग्जांपल 450 बीसी के आसपास आपको देखने के मिल जाएंगे एविडेंसेस के रूप में। 450 बीसी से लेके हम लिख सकते हैं कि करीबन 250 बीसी तक स्तूप बहुत बने, ये अर्ली बुद्धा स्तूप आर्ट था सर, ठीक है। बट हम लिखेंगे कि इस पीरियड के अंदर हमको यहाँ पे फोक मोटिफ फोक मोटिफ के साथ साथ नैरेटिव्स और साथ साथ हम लोग ये कह सकते हैं कि बुद्धा के आइडियल्स को दर्शाने के साथ साथ बुद्धा के रेलिक्स बेस्ड स्तूप बनते थे। रेलिक्स का मतलब है कि बुद्ध की अस्थियाँ इसके अंदर से इंक्लूड की गई थी। लेटर पीरियड में हम लोग ये लिखेंगे कि स्तूप का जो है वो सिंबॉलिक महत्व बहुत बढ़ जाता है। ये स्तूप बेसिकली अब रेलिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बन रहे हैं, सिंबॉलिक पॉइंट ऑफ व्यू से बनेंगे सर, है ना। तो कंक्लूजन में ये डालेंगे कि by the period of Kushans, by the periods of the Satavahana sir, ठीक है, सातवाहना अशोक के बाद आए सर, ठीक है, getting point, okay. They also started making the stupas. The stupas of the Kushans were in the form of the tower stupas. Tower stupa का मतलब ये है कि इनके द्वारा जो स्तूप बन रहे थे उसकी साइज, उसकी डायमेंशंस, उसकी डिजाइन पूरी तरह से बदल जाती है सर, ठीक है। सातवाहनास जो है ये डेकोरेशन के लिए एस्थेटिक स्तूप को बहुत बनाते हैं और स्तूप का जो मिडिल पार्ट है जिसे हम लोग अंडा कहते हैं सर, ठीक है, ये अंडा को भी ये डेकोरेट करेंगे, हर्मिका को भी डेकोरेट करेंगे और बहुत ही एस्थेटिकली वी विल फाइंड कि हाईली डेकोरेटिव देखने को मिलेंगे। और इसमें जो फ्लोरल मोटिफ और जातक स्टोरीज है इसके सिवाय रीजनल टच भी ऐड किया जाता है सर, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग कहेंगे कि स्तूप आर्किटेक्चर चलता रहा, मौर्यस के बाद भी ये चालू रहता है, कुषाण और सातवाहनस के समय भी बनेगा, इवन गुप्ता पीरियड में भी कहीं कहीं पे हमको स्तूप मिल जाएंगे। और फाइनली हम लोग देखेंगे कि स्तूप बेसिकली बुद्ध को अमर करके गए हैं, स्तूप आर्किटेक्चर बुद्धा को बेसिकली इमॉर्टल करके गए हैं, क्योंकि बुद्ध की अस्थियां वहां पे तो पधराई गई थी या उनको रखी गई थी। इसके सिवाय हम ये भी कह सकते हैं कि उनके टीचिंग्स, उनके आइडियल्स को एक जीवित रूप में प्रतिबिंबित करते हैं। They reflect the Buddhist teachings in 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 a human way sir, ठीक है ना, समझे कि नहीं समझे, सिंबॉलिक ह्यूमन वे, इस तरह से आप कंक्लूड करेंगे। समझ में आया आपको? तो होपफुली आपको ये स्तूप आर्किटेक्चर की कहानी समझ में आ गई होगी कि बुद्धिज्म के ऊपर से सवाल कैसा आया था सर, ठीक है। देखिए कि upsc ने पिछले कुछ सालों के अंदर से आपका सिलेबस बहुत क्लियर कट कवर किया गया है आर्ट एंड कल्चर के अंदर से। उसमें यही पूछता है कि वो कल्चर के सेंट्रिक ही सवाल पूछेगा। आप देखिए एंशिएंट इंडिया के सेंट्रिक और मिडिवल इंडिया के सेंट्रिक सर, ठीक है, आपने प्रीलिम्स में ancient and medieval Indian history आपने पढ़ा होगा सर, ठीक है, पर एंशिएंट और मिडिवल इंडियन history की खासियत यह है कि upsc प्रीलिम्स के अंदर इसमें से डेप्थ के अंदर सवाल बहुत लाएगा सर, ठीक है। पर अगर आप मुख्य परीक्षा के पेपर देखोगे तो उसमें आपको कल्चर का पॉइंट ज्यादा पूछता है sir. So UPSC has this habit of asking the questions related to culture rather than the theoretical or the political aspect of ancient and medieval Indian history. आप एक चीज सीख लीजिए, एक चीज आप समझ लीजिए कि जब भी आप इस टू पार्ट को देखोगे या जब भी कोई भी एंशिएंट मिडीवल के टॉपिक को देखोगे तो हमेशा कल्चर सेंट्रिक रखिएगा सर, है ना। Please try to keep yourself the culture centric rather than going here and there sir, ठीक है। तो एक तो ये सवाल आपको पूछा गया था, आप इस तरह से कंक्लूड कर सकते हो। उसके बाद ये दूसरा सवाल आया 2019 में और 2014 में, दो बार पूछा गया है। ये आपको गांधार आर्किटेक्चर के ऊपर से सवाल आया हुआ है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। और बहुत ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा गया है कि highlight the Central Asian and Greco Bactrian elements in the Gandhara art. एक सवाल 2019 में पूछा है ये कि गांधार स्थापत्य कला के तहत सर, है ना, आपको मध्य एशियाई एवं यूनानी बैक्टीरियाई तत्वों का उजागर कर रहा है सर, ठीक है। So you are suppose to identify कि इसमें से कौन से कौन से यूनानी तत्व थे, मतलब बेसिकली जो ग्रीक इन्फ्लुएंस वाले तत्व थे सर, ठीक है, गांधार कला के अंदर। एक ये सवाल आया था और एक सवाल फिर से रिपीट हुआ 2014 में, मतलब 19 में आया और 14 में आया, वो था Gandhara culture owed as much as to the Romans as to the Greeks, कि गांधार के अंदर जो मूर्ति कला है वो रोमन और ग्रीक्स दोनों से बोरो करती है चीजों को सर, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए कि यूपीएससी आपको क्या पूछ रहा है सर। ये क्वेश्चन को दो बार पूछा है, मूलतः से गांधार आर्किटेक्चर को दो बार पूछा गया है, 2014 के अंदर भी इन्होंने पूछा है और अगर आप देखोगे तो 2019 के अंदर भी पूछा है कि इसमें सेंट्रल एशियन और ग्रेको बैक्ट्रियन एलिमेंट्स पूछे गए हैं। और पिछला सवाल जो था उसके अंदर आपको क्या पूछा गया है, रोमन इन्फ्लुएंस और ग्रीक इन्फ्लुएंस पूछा गया है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो मोटे मोटे तौर के ऊपर हम लोग ये कह सकते हैं, मोटे मोटे तौर के ऊपर हम लोग ये कह सकते हैं कि ये पूरी की पूरी जो स्थापत्य की कला डेवलप हो रही है, जो आर्किटेक्चर की सिस्टम डेवलप हो रही है सर, ठीक है, इसमें बहुत सारा फॉरेन इन्फ्लुएंस आपको मिलेगा, रोमन्स के अंदर, ग्रीक्स के अंदर, ग्रेको बैक्ट्रियन पर्सपेक्टिव से सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हम यहां से पहले gandhara art को देख लेते हैं और gandhara art को थोड़ा बहुत रिवाइज करके हम ये सवाल को अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे सर, ठीक है ना, क्योंकि दो सवाल पूछे हैं, घुमा फिरा के आपको गंगाधर ही शक्तिमान करना होता है। देखो मुख्य परीक्षा में कभी-कभी क्या होगा कि you won't be having the information for you, मतलब वो लिखने के लिए इंफॉर्मेशन होगी नहीं सर, जितना चाहिए मसाला उतना आपको शायद ना मिल पाए हो सर, ठीक है, getting point. There is every possibility कि आपको जो इन्फॉर्मेशन जिस तरह से चाहिए पकड़ में आनी चाहिए सर, ठीक है ना, वो शायद ना मिल रही हो सर, ठीक है। तो you should be aware about how things are going on sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो gandhara art के अंदर आपको पूछा गया है दो प्रकार, एक तो रोमन इन्फ्लुएंस पूछी गई है सर, दूसरी ग्रीक इन्फ्लुएंस आपको पूछी गई है सर, ठीक है। ये ग्रीक के अंदर एक शब्द यूज किया गया है ग्रेको बैक्ट्रियन सर, ठीक है, ग्रेको बैक्ट्रियन सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। और एक सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस आपको पूछी गई है सर, ठीक है ना, समझे। अब इस प्रकार के सवालों को आप कैसे लिखोगे सर, है ना, how you will write this kind of questions where you have got the information, but ये इंफॉर्मेशन को आपको टेबुलाइज करना है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। आप ये gandhara art के बारे में जब सवाल आएगा तो what you can do is कि you can start with drawing a map और आप बता सकते हो कि gandhara art कहाँ पे डेवलप हुआ था सर, ठीक है। तो आप लिखोगे कि gandhara art यहाँ पे भारत के उत्तर पश्चिम के अंदर बेसिकली आर्किटेक्चर की एक स्थापत्य की शैली डेवलप होती है जिसे गांधार स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के रूप में हम पहचानते हैं सर, ठीक है। So you might be aware about कि it is called as the Gandhara school of architecture. This is the first part that you will be highlighting as a part of your answer sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। अब इसमें पहले 2014 वाले सवाल में जाते हैं। पूछा क्या गया है कि द गांधार आर्किटेक्चर एक्चुअली पूछा गया है कि ओड मच सिग्निफिकेंस और owed as much to the Romans as to the Greeks, okay. हाँ चलिए सर, ठीक है ना। द क्वेश्चन इज दैट कि गांधार के अंदर बेसिकली जो आर्किटेक्चर की स्टाइल है उसमें रोमन इन्फ्लुएंस और ग्रीक इन्फ्लुएंस दोनों है सर, ठीक है। सो व्हाट विल डू कि the demand of the question once again talks about the Roman influence on the Gandhara architecture, sir. Getting my point? And the Greek influence on the Gandhara architecture, sir. Greek influence on the Gandhara architecture, sir. ठीक है, getting my point, okay. And वो बेसिकली उसके फीचर्स के साथ आपको गांधार स्कल्पचर में आपको आइडेंटिफाई करना है सर, ठीक है, गेटिंग my point, okay. आपको आइडेंटिफाई करके बताना है पीछे क्या है, एक्सप्लेन है सर, ठीक है। तो ज्यादा कुछ है नहीं कि गांधार स्कल्पचर में कैसे ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस आया। वंस अगेन आप क्वेश्चन को तीन पार्ट के अंदर डिवाइड करोगे, इंट्रो के अंदर, दूसरा बॉडी के अंदर, और तीसरा अगर आपको पता होगा कंक्लूजन के अंदर सर, ठीक है। तो ये तो मैंने स्ट्रक्चर तो आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, we have already discuss the structural part of the question, so that इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी सर, ठीक है। अब ये सवाल को कैसे डील किया जाएगा उसके ऊपर चले जाता है सर, ठीक है। सो व्हाट विल डू इज कि अगर आपको इंट्रो बनाने की शुरुआत करनी है तो मैं तो एक तो नक्शा बनाऊंगा पहले, मैंने आपको पहले ही बताया सर, ठीक है। और नक्शा बनाने के साथ मैं मैपिंग में बता दूंगा सर, ठीक है, कि gandhara art कहाँ पे डेवलप हुआ था सर, ठीक है, getting point, okay. So first of all I draw map. Map का भरपूर उपयोग करिएगा। uh, मैंने अनअकैडमी के ऊपर स्पेशल क्लास ली है आंसर राइटिंग के ऊपर, जिसमें इस साल के टॉपर ऑल इंडिया रैंक 50 है अभिजीत रे, उनके साथ हैंड्स ऑन एक्सरसाइज की थी ऐसे ही सवालों की। हमने ज़्यादातर क्वेश्चंस प्रीवियस के लिए थे, मतलब 2020-21 के लिए थे, बट ऐसे ही सवाल थे मोटे मोटे तौर के ऊपर। ये सवालों को हमने संवाद में और चर्चा में इसी के लिए लिया था क्योंकि मैं उनसे पूछ रहा था कि आपने क्या लिखा है।
When you appeared for the examination, what you wrote actually जब आप खुद वहां पे अपीयर कर रहे थे सर, ठीक है। सो, अभिजीत ने बहुत ही इंटरेस्टिंग एनालॉगी के बारे में बताया कि सर हम इस तरह से लिख रहे थे, तो आप एप्लीकेशन पे जाएंगे ना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरी प्रोफाइल मिलेगी सर, ठीक है। तो उसमें मेरे Special Classes में जाइएगा, answer writing with Abhijit Ray करके एक सीरीज ली हुई, उसको आप जरूर से देखेगा सर। खैर let me come back to this part, है ना। तो इसमें इंट्रोडक्शन उन्होंने कहा था कि मैप बनाए। हाँ, मैं बात कर रहा था अभिजीत की। अभिजीत ने अपने एक्सपीरियंस साझा करते हुए मुझे ये बताया कि he made around twenty maps, all the questions had the map. GS paper one में पंद्रह से बीस मैप्स उन्होंने बनाए। ऑलमोस्ट आप देखोगे तो हर एक प्रश्न में उन्होंने मैप बनाया। Each and every question he had tried to make sure ही वो मैपिंग के थ्रू बताए सर। तो मैपिंग से कितना कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है आप समझिए सर, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाती है once you keep on from the mapping perspective. आप मैपिंग पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखोगे तो बहुत फर्क पड़ेगा सर। खैर, तो इसमें आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हो, you can write with the introduction sir, ठीक है। कि आप लिखोगे कि the Gandhara school of architecture sir, ठीक है ना, आप लिखोगे the Gandhara school of architecture evolved in the somewhere in the period of the first century CE या फर्स्ट सेंचुरी बीसी से लेके फर्स्ट सेंचुरी सीई के बीच में सर, ठीक है। In the northwest part of the country, in the northwest part of the country, uh, precisely the regions around the modern day Kandahar, in the modern day Kandahar, which is in the Afghanistan region, sir, ठीक है। This Gandhara school had made Buddhist images. This Gandhara school had made Buddhist images, and when the analysis of the Buddhist images were done, it was found that, it was found that इसमें ये देखा गया था, इसमें ये मिला था कि यहाँ पे फॉरेन इन्फ्लुएंस आपको मिलता है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। फिर आप यहाँ सीधा सीधा चले जाओगे बॉडी के अंदर सर, ठीक है, और बॉडी के अंदर जाके आप अल्टीमेटली आइडेंटिफाई करोगे कि how and why and where we find the foreign influence. सुनिए मेरी बात, how, why and where we find the foreign influence, क्यों, कब मिलता है, कहां पे मिलता है सर, ठीक है। आपने इंट्रोडक्शन में लिख दिया कि फर्स्ट सेंचुरी सी के आसपास का ओरिजिन है कुषाण पीरियड के अंदर लिखना है तो ये भी लिख सकते हो कि it originated in the Kushan period. If you want to write you can actually mention कि इसका ओरिजिन जो है ये कुषाण पीरियड के अंदर हुआ है सर, ठीक है। So that is also correct approach, है ना, इस तरह से भी आप इसको मेंशन कर सकते हो। Now the second thing that comes into the picture is that कि इसमें how, why and where sir foreign influence मिलता है सर, ठीक है। तो how and why the Roman and the Greek influence actually emerge sir, ठीक है।
तो हम लिखेंगे कि ड्यूरिंग दिस पीरियड, ये फर्स्ट सेंचुरी सीई का पीरियड है, where the Kushan kings who belong to Central Asia had actually came to India as invaders and they settled over India, precisely Kanishka, and he was the one who captured the trade route called as the Silk Route. And with the entry of Kanishka and the capturing of the Silk Route, there was a large inflow of the Roman coins, and the Roman trade and commerce actually started connected with India and Asia. This led to more and more of the images being made in Gandhar having the Greco-Roman influence. ठीक है, getting my point. Okay, तो मैंने एक एस्टैब्लिश किया नोशन कि यस, मैं मानता हूं कि इसके अंदर ग्रेको रोमन इन्फ्लुएंस है। इसके पीछे का कारण यह है कि कनिष्क के पीरियड के समय से जिस प्रकार का व्यापार चल रहा था, ये व्यापार में सिल्क रूट ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ये रोल प्ले के द्वारा हम ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कनिष्क के कार्यकाल के अंदर जिस प्रकार का डेवलपमेंट हुआ और ये जो, अ, ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ता है उसने पूरी कला को बदला है सर, ठीक है, क्योंकि इसके कारण कारीगर बेसिकली जो भी थे, आर्टिजन्स जो थे, ये जितने भी आर्टिस्ट थे ये सब फॉरेन ओरिजिन के थे सर, ठीक है। और ये फॉरेन ओरिजिन आर्टिस्ट बेसिकली जब भारत की तरफ आए तो इनको बुद्धा की इमेजेस जब बनाने का आदेश दिया जाता है सर, ठीक है, तो ये बनाते हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो इनको पता नहीं था कि बुद्धा कैसे लगते थे, तो इन्होंने बुद्ध को अपने जैसे बनाने की कोशिश की सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो एक मैंने नोशन बिल्टअप किया है क्वेश्चन की शुरुआत में। I have actually built a notion in the starting point of the question where I am trying to explain, where I am trying to prove that कि why the Gandhara school has got the foreign influence. आप जब तक इसको इस तरह से एस्टैब्लिश नहीं करोगे प्रश्न की शुरुआत में, तो एग्जामिनर को लगेगा कि the candidate is beating around the bush, वो गोल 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 घुमा रहा है, है ना। हमने यूनिवर्सिटी के अंदर पेपर दिए होंगे तो यूनिवर्सिटी के पेपर में ये बहुत होता है, active to passive, passive to active. अब मैं ठहरा सिविल इंजीनियर, है ना, मतलब इंजीनियरिंग की थी हमने, तो उसमें ये पैसिव एक्टिव एक्टिव पैसिव बहुत देखने को मिलता था सर, ठीक है ना, समझे। सो वी विल फाइंड कि यहाँ पे भी आपको वही स्टोरी मिलती है कि जब आप कहते हो कि फॉरेन इन्फ्लुएंस है, ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस है, तो कहाँ कहाँ मिलता है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो आपको आइडेंटिफाई करके बताना है कि इनकी आइकोनोग्राफी में, इनकी मूर्तियों के अंदर, सब जगह के ऊपर आपको रोमन इन्फ्लुएंस आपको मिलता रहेगा सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हमको कहाँ कहाँ पे रोमन इन्फ्लुएंस मिलता है, थोड़ी बहुत इसके बारे में बात करने की कोशिश करेंगे सर, ठीक है। अब जैसे हम देखते हैं कि बुद्धा की इमेजेस में इसमें ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस कहाँ मिले सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो मैं लिखूंगा कि yes, the Gandhara culture had kind of Roman influence. The Roman influence can be seen in the form of the Buddhist images, where Buddha was depicted in the form of the Roman gods. Buddha को रोमन गॉड्स के रूप में दर्शाया गया सर, ठीक है। Where Buddha was shown in an anthropomorphic image, where we will find कि his facial structures, his emotions were actually directed in the form of a Roman personality. Buddha की हमको ये पता चल रहा है कि जो चेहरा था बुद्ध की, जो हाव भाव थे बुद्ध की, जो इमोशंस थी सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। इस बेसिस के रूप में आपको दिखेगा सर, है ना। इनफैक्ट इसकी खासियत आपको ये मिलती है, वो है स्टको करना। स्टको समझ में आता है कि नहीं आता सर, है ना। इसके प्लास्टर ऑफ पेरिस के रूप में हम लोग आजकल कहते हैं। रोमन्स ने बहुत सारे मूर्तियों में प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया था। गांधार आर्किटेक्चर के अंदर भी आपको स्टुको प्लास्टर का उपयोग किया जाता है। ये स्टुको प्लास्टर जो टेक्निक है ये सेंट्रल एशियन और रोमन टेक्निक का एक प्रकार है सर, ठीक है, getting point, okay. So we will find कि ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी देखने को मिलेगी सर, है ना, समझे। वी विल ऑल्सो सी कि ये ग्रेको रोमन इन्फ्लुएंस के अंदर, हम लोग ग्रेको रोमन लिखेंगे सर, my bad, इसको ग्रेको रोमन कर दीजिएगा सर, ठीक है, कि ये जो ग्रेको रोमन इन्फ्लुएंस है इसमें बुद्ध की जो ड्रेपरी दर्शाई गई है, ये ड्रेपरी के अंदर भी हमको पता चल रहा है कि जो फोल्ड्स आपको देखने को मिलेंगे, बुद्ध एक्चुअली है ना एक इसमें खड़े हैं, क्या कहते हैं कि he is having some kind of toga, toga जैसी एक चीज़ पहनते हैं सर, ठीक है। अगर आप देखोगे अभी थोड़ी देर के बाद मैं आपको बताऊँ, गांधार का एक फोटोग्राफ दिखाऊंगा, you will get an idea as well sir, ठीक है। तो ये जो ग्रेको रोमन कपड़े हैं वैसे दिखाए गए हैं सर, है ना। तो बुद्ध को अगर आप देखोगे उनके जो कपड़े हैं उसको टोगा कहते हैं, उसके अंदर जो फोल्ड्स है, फोल्ड्स का मतलब है कि उसके जिस तरह से डिजाइन बनाई गई है सर, ठीक है, वो डिजाइन के अंदर भी आपको काफ़ी सारी हम लोग कहेंगे कि जो ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस है वो दर्शाई गई है सर, ठीक है। बुद्ध की अगर आप चेहरे को देखने की कोशिश करोगे सर, ठीक है, तो वी विल फाइंड कि एक दो बियर्ड आपको देखने को मिलेगी सर, ठीक है, आपको कर्ली हेयर्स देखने को मिलते हैं सर, ठीक है। अब बुद्ध की जो बॉडी है सर, ठीक है, एकदम मस्कुलाइन और मैचो बॉडी को दर्शाने की कोशिश की गई है सर, ठीक है, जो हम लोग कह सकते हैं कि एक प्रकार की ग्रीक और रोमन गॉड्स की इन्फ्लुएंस है कि भाई भगवान कैसे होने चाहिए, एकदम शक्तिशाली होने चाहिए सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो विजुअल सेंस में अगर आप समझने की कोशिश करोगे सर, है ना, एस्थेटिक सेंस के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करोगे सर, ठीक है, तो एकदम ग्रीक और रोमन गॉड्स के रूप में दर्शाने की कोशिश की गई है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो जैसे ग्रीक गॉड है अपोलो सर, ठीक है ना, तो बुद्ध को इन्होंने अपोलो के रूप में बुद्ध को दर्शाया है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो हम लोग लिखेंगे कि the Buddhist images made in the Gandhara architecture और the Gandhara sculpture depicts Buddha in the form of Apollo, who was a, the, the Greek god at that time, sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो इस बेसिस के रूप में हमको ये पता चल रहा है कि जो आर्टिस्ट था, ये आर्टिस्ट ने लिबर्टी ली थी सर, है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। इनके यहाँ पे जिस प्रकार की कार्विंग देखने को मिलती है सर आइकोनोग्राफी के अंदर सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। आइकोनोग्राफी का मतलब है कि जो छोटे मोटे फ्लोरल मोटिव्स है सर, ठीक है ना, जो कार्विंग देखने को मिलती है उसमें आपको बहुत सारा रोमन इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है सर, ठीक है, getting point, okay. So we will find कि गुड क्वालिटी और good numbers of carvings found in this region has also the Roman influence sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो होता यह है मोटे मोटे तौर के ऊपर अगर आप समझिए कि जब हम लोग ओवरऑल पिक्चर को समझेंगे सर, है ना, वी विल सी कि इसमें ग्रीक माइथोलॉजी, रोमन आर्ट, साथों के साथों ग्रीक फिलोसफिकल बिलीफ्स, इन सब के बेसिस के रूप में हम लोग को ये मिलेगा कि ये स्कूल के अंदर ग्रीक और रोमन पर्सपेक्टिव से दर्शाने की कोशिश की गई है। रोम के अंदर जो मूर्तियां बनती थी वैसी ही मूर्ति भारत में बनाने की कोशिश की गई है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। और आखिर में हम लोग ये कहेंगे कि जो टेक्निक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है सर, है ना, जो टेक्निक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है सर, गेटिंग पॉइंट, ओके, ये टेक्निक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग में भी आपको रोमन टेक्निक फॉलो की जाती है। जो रोम के अंदर स्टैच्यूज बनते थे वैसे ही आपको स्टैच्यूज यहाँ पे भी आपको मिलेंगे सर, ठीक है। सो इस बेसिस के रूप में हम लोग ये लिखेंगे कि गांधार और आपके यहाँ पे जो गांधार आर्किटेक्चर की शैली बनी है इसमें ग्रीक और रोमन दोनों का प्रभुत्व मिलता है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो कुछ कुछ जगह के ऊपर आपको फ्लोरल डिजाइन्स, आइकोनोग्राफी के मोटिफ, बुद्धा के जो डेकोरेशन का पार्ट है वो रोमन्स के साथ जोड़ना है, टेक्निक रोमन्स के साथ जोड़नी है, बुद्ध की फेशियल एक्सप्रेशंस, बुद्ध की ड्रेपरी, बुद्ध के कर्ली हेयर वो आपको ग्रीक्स के साथ जोड़ देना है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। बुद्ध अगर आप देखोगे अभय मुद्रा में यूं खड़े हुए हैं सर, ठीक है, यू विल सी कि बुद्ध की uh, जो प्रतिमाएं हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, उसके अंदर जिस प्रकार से एक रियलिटी लाने की कोशिश की गई है वो कहीं ना कहीं एक रोमन इन्फ्लुएंस को दर्शाती है, क्योंकि रोम्स भी इस प्रकार की चीजें बनाते थे सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो मोटे मोटे तौर के ऊपर हम लोग ये कह सकते हैं कि it was a fusion. In fact V S Smith करके एक हिस्टोरियन है, वी एस स्मिथ ने इसको कैटेगराइज किया था। वी एस स्मिथ हैड कैटेगराइज कि यहाँ बहुत सारी रोमन टेक्निक्स, रोमन पर्सपेक्टिव और ग्रीक पर्सपेक्टिव का मिक्सचर था। ये क्यों मिक्सचर था? क्योंकि उसके पीछे का कारण मैंने आपको बताया कि यहाँ जो भी कारीगर थे सर, ये कारीगर बेसिकली रोमन आर्किटेक्चर से और ग्रीक आर्किटेक्चर से प्रभावित थे। इनफैक्ट ज्यादातर कारीगर थे वो बाहर के लोग थे सर, है ना, कि इसमें जो आर्टिस्ट थे they were actually from the foreign origin, बनाने वाले लोग ही विदेशी हैं। इनफैक्ट इनको जो उस पीरियड में मूर्तियां दिख रही थी वो भी विदेशी दिख रही थी सर, बन रही थी अफगानिस्तान वाले रीजन में सर, ठीक है, और वहां से एक पूरा ट्रेड रूट निकल के आ रहा था sir. So because all this statues were built in a very far off areas which did not have direct, we can say, uh, connection, uh, with reference to the Pataliputra और मगध सर, ठीक है, जहां पे वहां के स्थानिक लोगों के जैसे, तो बुद्ध को इन्होंने फॉरेन ओरिजिन दिखाया सर, ठीक है। इसके लिए ये आर्ट को हम लोग एट टाइम्स कहते हैं ये हेलेनिस्टिक आर्ट है सर, ठीक है ना, getting point, okay. So it is called as Hellenistic art as well sir, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। इसमें हम लोग लिख सकते हैं कि इन्होंने जो मटेरियल का भी उपयोग किया है सर, ठीक है, ये मटेरियल भी बेसिकली फॉरेन ओरिजिन का ही है सर, ठीक है। तो इन्होंने बेसिकली जो मटेरियल यूज किया है वो है blue grey, blue grey sandstone का पत्थर है सर, ठीक है। ये ब्लू ग्रे सैंडस्टोन बेसिकली आपको सेंट्रल एशिया से लेके बाकी सारे रीजन्स में बहुत बड़ी मात्रा में दिखता है सर, ठीक है। तो ये भी हम लोग कह सकते हैं कि ये भी फॉरेन है। हेलेनिस्टिक आर्ट मतलब ग्रीक आर्ट के लिए ही शब्द यूज किया गया है हेलेनिस्टिक सर, ठीक है। The word Greek art means Hellenistic only sir है। हेलेना, लेडी हेलेना अगर आपको पता होगा सर, माउंट हेलेना, ग्रीस में हेलेना के लिए बहुत सारी चर्चा है। इनफैक्ट आपको सेलेकस निकोटर की कहानी पता होगी। सेलेकस निकोटर ने जब चंद्रगुप्त मौर्य के साथ लड़ाई की और इसके बाद जब चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलेकस निकोटर को पराजित किया, उसके बाद Helena was sent to India along with Megasthenes and Helena की शादी होती है मौर्यस के साथ सर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको बेसिस के रूप में पता होना चाहिए कि कैसे डेवलपमेंट हुआ है blue grey sandstone Hellenistic perspective से। हम कंक्लूजन में लिखेंगे क्या सर, ठीक है, हम कंक्लूजन में लिखेंगे कि देखिए फेशियल एक्सप्रेशन से, उनकी लुक्स से, उनकी आइकोनोग्राफी से, मतलब जो मूर्ति है उसके आजू बाजू में बनती है, इनफैक्ट मटेरियल से वी विल फाइंड कि उनके यहाँ आर्टिजन्स से बुद्ध नो डाउट फॉरेन दिखते हैं, Buddha no doubt foreign origin के पर्सपेक्टिव में दिखेंगे। बुद्ध आपको लगेगा कि एक ग्रेको रोमन इन्फ्लुएंस में आए थे सर, ठीक है। हम ये मानते हैं कि भाई ये ग्रेको रोमन इन्फ्लुएंस में आए थे गांधार आर्किटेक्चर में, बट अल्टीमेटली लिखेंगे कि the objective was to portray India The objective was to portray India and Indian god sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, समझे कि नहीं समझे? तो आखिर में हम लोग ये लिख सकते हैं कि the soul was Indian sir. Soul was Indian का मतलब यह है कि भाई भले बुद्ध जो है या गांधार के अंदर जो मूर्तियां बनती है उसमें फॉरेन पर्सपेक्टिव था, पर वो बनाया गया था बुद्ध के लिए। बुद्ध खुद भारतीय थे सर, ठीक है ना, इसके अंदर पर्सपेक्टिव तो विदेशी ही था सर, ठीक है, definitely, but the objective was Indian. इसका बनाने का जो उद्देश्य है वो तो भारतीय ही है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो इस बेसिस के रूप में हम लोग इसको कंक्लूड कर देंगे कि भाई देखिए भले इस तरह से बनाया गया है but ultimately we can highlight कि ये कैसे उभर के आया and how the Greek and the Roman influence can be balanced. आपको दोनों को बैलेंस करके लिखना है सर, ठीक है। तो एक तो ये सवाल हो गया है, होपफुली आपको ये क्लैरिटी आई। यही सवाल को हम लोग थोड़ा पीछे वाले क्वेश्चन के साथ देखते हैं सर, ठीक है। पीछे वाला क्वेश्चन था highlight this Central Asian and the Greco Bactrian elements. अब देखिए कि इसमें मूलतः से गंगाधर ही शक्तिमान है। मैं तो कहूंगा कि क्वेश्चन रिपीट हुआ है, खाली फर्क यह है कि क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये रिपीटेशन के अंदर यहां ग्रेको बैक्ट्रियन के साथ सेंट्रल एशियन एलिमेंट्स डाल दिए गए हैं सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। अब इसमें आप क्या-क्या चीजें ऐड करेंगे सर? अब देखिए कि ग्रेको बैक्ट्रियन क्यों, क्योंकि ग्रीक किंग्स जो हुआ करते थे ये जो पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर उभर के आए हैं सर, है ना, ये बिलोंग करते थे पोस्ट मौर्यन पीरियड से। So when they belong to the post Mauryan period, they came from the post Mauryan period sir, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। इवेंचुअली ये लोग आए थे बैक्ट्रिया नाम के प्रदेश से सर, ठीक है। आपको पता होगा बैक्ट्रिया मतलब बल्ख कहते हैं, अफगानिस्तान वाले रीजन में है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। ये इंडो ग्रीक जो किंग्स थे ना, ये वहां से ही आते हैं सर, ठीक है, पोस्ट मौर्यन पीरियड। और इसके लिए आपके लिए शब्द डाला है ग्रेको बैक्ट्रियन और यहाँ सेंट्रल एशिया। अब आपके यहाँ पे मैंने आपको बताया कि गांधार आर्किटेक्चर के अंदर सर, ठीक है, गांधार आर्किटेक्चर के अंदर ग्रीक इन्फ्लुएंस क्या थे, अभी हमने देख लिए sir, we had already discuss the Greek influence. Greco Bactrian और ग्रीक इन्फ्लुएंस एक्चुअली अगर आप समझोगे तो ऑलमोस्ट सेम ही है, <laughs> सादी भाषा में आप देखोगे तो सेम ही है, क्योंकि कारीगर तो वही थे, टाइम पीरियड तो वही था, पोस्ट मौर्यन पीरियड सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो बुद्ध को अपोलो के जैसे दिखाना, ग्रीक गॉड के रूप में दिखाना, बहुत ही यूथफुल स्टेज में दिखाना, बहुत ही यंग दिखाना सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। बुद्ध की मूर्तियों के अंदर उनके जो कपड़े हैं वो भी ग्रीक गॉड के रूप में दर्शाना सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो ग्रेको बैक्ट्रियन जिसे आप कहते हो उसमें तो आपको वही आएगा कि ग्रीक गॉड के रूप में बुद्ध को दर्शाया गया।
बुद्ध को बहुत ही यंग दिखाया गया सर, ठीक है। बुद्ध की जो फेशियल स्ट्रक्चर है अभी हमने आपको बताया सर, ठीक है, पिछले आंसर के अंदर वही आपको लिखना है, उनके एक्सप्रेशंस को आपको लिखना है, उनके कपड़ों को लिखना है, ये सब ग्रीक गॉड का पर्सपेक्टिव था। His dressing was actually in the form of Greek, है ना। तो जो भी ग्रीक पर्सपेक्टिव था उस बेसिस के रूप में आप लिखोगे कि उनको किस तरह से डेकोरेट किया था, उनको किस किस तरह से हाईलाइट किया गया था। आप देखोगे उनके सर के ऊपर एक वो गार्लैंड इन्होंने इनफैक्ट लगाया था सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो ऑल दिस थिंग्स, उनके ऊपर एक वो मुकुट टाइप था, वो भी ग्रीक गॉड का पर्सपेक्टिव आपको मिलता है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके, समझे कि नहीं समझे। तो ये चीज आपको यहाँ से देखने को मिलेगी सर, है ना। इसमें स्टको था, स्टको मैंने आपको बताया था प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग करना सर, ठीक है। अब इसमें आपका सेकंड पार्ट है, ये तो हमने पिछले आंसर के अंदर डिस्कस कर दिया है सर, ठीक है। इसमें आपको लिखना है सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस को सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो आप कैसे सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस को हाईलाइट करेंगे सर, ठीक है। तो देखिए कि मैंने आपको बताया कि बिकॉज पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर जो भी कारीगर थे, ये कारीगर मध्य एशिया, वेस्ट एशिया, आज के रोमन एम्पायर के साथ कनेक्टेड हुआ करते थे सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो इस बेसिस के रूप में हमको ये पता चलता है कि वहां पे थोड़ी बहुत सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस आई। जैसे बुद्ध की इमेजेस बनती थी ना, मूर्ति बनती थी, ये इमेज के पीछे आपने देखा होगा हालो बनता है। हालो समझ में आता है कि नहीं आता आपको सर, ठीक है। ये हालो मतलब ये है कि व्यक्ति होता है ना, उसके आजू बाजू में बहुत सारा वाइट या येलो कलर की एनर्जी रेडिएट होती है। आपने बहुत सारी मूर्तियों में देखा होगा कि जैसे कोई भगवान की मूर्ति है सर, जैसे इंडिया के कोई गॉड है, बुद्ध की ही देख लो सर, है ना, तो उसके आजू बाजू में येलो कलर की आपको लाइट देखने को मिलेगी, है ना। तो एक एक पॉजिटिव एनर्जी को दर्शाता है मूर्ति कला के अंदर, तो पेंटिंग्स में भी आपको दिखता है, उसको हेलो कहते हैं सर, ठीक है। तो बुद्ध की इमेजेस में जो हेलो है ना, ये हेलो सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस से था सर। जो हेलो को जिस तरह से डिजाइन किया गया था वो कहीं ना कहीं हम लोग कह सकते हैं कि सेंट्रल एशियन पर्सपेक्टिव आपको यहाँ से देखने को मिलेगी सर, ठीक है। दूसरी हम ये भी कह सकते हैं कि यहाँ जिस प्रकार के अंदर के इंस्क्रिप्शंस मिले हैं डेकोरेशन के पार्ट के रूप में सर, ठीक है, इसके अंदर भी हमको सेंट्रल एशियन स्क्रिप्ट मिलती है, जैसे खरोस्ती जैसी लिपि का उपयोग करना सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। ये सेंट्रल एशियन स्क्रिप्ट का एक प्रकार है, ये भी इनफैक्ट है ना बुद्धिज्म के अंदर जो मूर्ति कला बन रही थी उसके अंदर से डेवलप निकल के आई थी सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो this is also one of the Central Asian influence sir, ठीक है। तीसरी पार्ट के अंदर हम लोग ये लिख सकते हैं कि यहाँ पे बुद्ध की अंदर रीजनल वेरिएशंस आती है, उनके चेहरे के अंदर, उनके हेयर के अंदर सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। अब जैसे हेयर की स्ट्रक्चर्स और हेयर की पोजिशनिंग सर, ठीक है ना, थोड़ी बहुत ये कर्ली हेयर्स हम लोग जो देख रहे थे ना सर, ये काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई ये शायद सेंट्रल एशियन पर्सपेक्टिव के साथ मैच हो रहा है सर, है ना। तो आप इस प्रकार के अंदर डिफरेंशिएशन कर सकते हो कि यहाँ कुछ ग्रेको बैक्ट्रियन है, कुछ सेंट्रल एशियन है, और अल्टीमेटली कंक्लूजन में लिखोगे कि इसमें ग्रेको बैक्ट्रियन भी था, इसमें ग्रीक भी था और इसमें रोमन इन्फ्लुएंस भी आ गया सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट। तो आप इंट्रोडक्शन में तो आप लिखोगे कि भाई gandhara art क्यों डेवलप हुआ था, कहाँ से डेवलप हुआ था सर, ठीक है। हाँ, तो the Gandhara art evolve in the first century C in the Kushan period where the state patronage was given uh, for the images being made uh, dedicated to Buddha, and we will find कि Buddha's images have been found uh, in this region sir, है ना। Uh, this uh, art form actually uh, was having the foreign influence from the Greco-Bactrian influence, and the Greco-Bactrian influence can be seen in this way. अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया सर, ठीक है। Uh, along with that it also had a Central Asian influence. हम लोग लिखेंगे कि इसके साथ साथ सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस भी थे। ये सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस के अंदर आपको एग्जाम्पल लिखने बताएंगे। हालो की पॉइंट है, डेकोरेशन की पॉइंट है, मटेरियलिस्टिक की पॉइंट ऑफ व्यू है सर, ठीक है, गेटिंग पॉइंट, ओके। तो ये पार्ट हो जाएगा। तीसरा कंक्लूजन के अंदर आप जब लिखोगे, है ना, एग्जाम्पल्स के साथ आप उसको कोट करते हुए कंक्लूजन के अंदर आप लिखने की कोशिश करोगे और आप आइडेंटिफाई करोगे कि भाई आ, इसमें नो डाउट गांधार में ग्रेको बैक्ट्रियन और सेंट्रल एशियन था, ये आर्ट फॉर्म के अंदर बहुत सारा फॉरेन इन्फ्लुएंस आपको मिलता है। ये फॉरेन इन्फ्लुएंस के अंदर हमको इसके अंदर रोमन इन्फ्लुएंस भी देखने को मिल जाएगा। We will also find the influence of Roman as well. And finally in the last part we will say कि no doubt, no doubt it had a foreign influence, but the objective was to make Buddha, make Buddha's images. और बेसिकली भले इसके अंदर फॉरेन इन्फ्लुएंस था, पर बुद्ध को इन्होंने इमॉर्टल कर दिया है सर, ठीक है ना, बुद्धा को इन्होंने अमर कर दिया है। और इसके अंदर भले ऑब्जेक्टिव जो था वो इंडियन ही था, इंडिया के रिलीजन, इंडिया के कल्चर को स्प्रेड करने का ऑब्जेक्टिव इसके अंदर से मिलता है सर, ठीक है। तो इस प्रकार का आपको कंक्लूजन बनाना पड़ेगा, सो that क्या होगा कि आंसर आप वेरी कर सकते हो। मोटे मोटे तौर के ऊपर आपको हमने दो क्वेश्चंस दिखाए जो ऑलमोस्ट रिपीट होते हैं। रिपीट होने का मतलब है कि जैसे रोमन ग्रीक्स का पॉइंट, ये ग्रेको बैक्ट्रियन और सेंट्रल एशियन, ये भी रिपीटेटिव प्रश्न है सर, ठीक है। तो बी प्रिपेयर्ड, आपको आर्किटेक्चर से सवाल रिपीट होते हुए आएंगे, आपको आना चाहिए कि उसको कैसे आंसर करना है सर, ठीक है ना, समझे। तो आज यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम लोग बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर को। हमने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस किया है सर, ठीक है। नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो I will come back to something called as rock cut architecture.
जिसके ऊपर से सवाल आए हुए हैं सर, ठीक है ना। So we will come back to this period. हम लोग क्रोनोलॉजिकली जा रहे हैं, जहाँ जहाँ से सवाल पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स के आर्ट एंड कल्चर के ऊपर से, वो अभी मैं करवा रहा हूँ आपको। भविष्य में जाऊंगा तो मैं modern history, world history, ancient history, मतलब पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया, इन सब के ऊपर भी मैं डिस्कस करवाऊंगा सर, है ना। तो ये सीरीज चलेगी, दो तीन दो तीन क्वेश्चन हम लोग करते हैं करेंगे सर, है ना, ज़्यादा, क्योंकि ये तो क्या डिस्कशन सेंट्रिक है। इंटेंशन ये नहीं है कि मैं आपको लिख के बता दूं सर, ठीक है। इंटेंशन ये है कि कैसे आंसर करना है, किस किस पॉइंट्स को लिखना है, किस किस पॉइंट्स को अवॉइड करना है, वो करेंगे सर, ठीक है। तो आज यहाँ कंक्लूड करेंगे। एंड अगर आप Subscription लेना चाहते हो तो you can take the subscription by using the PNLIVE code. In fact अभी बहुत फंटास्टिक ऑफर चल रही है, 20% ऑफ Subscription के ऊपर चल रहा है। You can take and you can start preparing the civil services की आपकी जो जर्नी है वो कंक्लूड कर सकते हैं। आज मिलता हूँ और नेक्स्ट क्लास के अंदर फिर से आपको कंटिन्यू करूँगा। Thank you very much, all the best, keep studying, जय हिंद।